हेलो एंड वेलकम वेलकम बैक टू जॉब्स अड़ा दोस्तों मीद है कि आप सब खेरत से होंगे तो चलिए आपको देख रहा होगा आपकी स्क्रीन के उपर आज से हम इस सीरीज में शुरू करने जा रहे हैं आपके क्रंट अफियर्स के उपर MCQs आपको करना क्या है इन करंट अफियर्स को पहले आपको पढ़ना है जॉब्स अड़ा की वैबसाइट पर जाएए और करण affairs को पढ़िए current affairs को पढ़ने के बाद आग अगर आपको लगता है कि current affair आपको clear हो चुके हैं तो आप quiz की section के उपर जाए और वहाँ पे current affairs के mcqs जो हैं उनके उपर सवाल कीजे तो चलिए इनको ही आज हम discuss करेंगे और आज के जो current affairs जो हैं यह हमने शुरू किया है जुलाई एक तारिक से और हर दिन में हम क्या करेंगे mcqs के पर जो current affairs के जो पर जो mcqs होते हैं उनको हम discuss करेंगे और आपको क्या करना है कि वीडियो को pause कीजे और pause करके पहले question का answer देने की पूरी अपनी तरफ से कोशिश कीजिए और हमें comment section में जरूर बताईए कि आउट आफ जितने भी questions होंगे out of question out of number आपके पास कितने answer जो हैं सही आए तो चले discuss करते हैं पहला सवाल है आपके सामने the central electronic limited that is जो है CEL इसने क्या किया was recently granted इसने grant दिया किसको यही सवाल पूचा गया status on its golden jubilee celebration के उपर तो option से आपके पास option number one mini रतन status दूसरा है आपके पास महारतन status तीसरा है नवरतन status और fourth option है आपके पास none of the above उमीद है कि आपने grant affairs को पढ़के इसका सही जवाब दिया होगा और इसका जो सही जवाब है वो है आपका mini written status दिया है किसने central electronics limited उसके बाद next अगर हम बात करें तो यहाँ पे इनका explanation भी है तो explanation जो है यह आपको quiz की जो section है उसमें भी आपको मिलेगा लेकिन तब मिलेगा पहले आपको question attempt करना होगा और उसके बाद जब result आएगा उसके बाद आपके सामने उनके explanation शो हो जाएंगे उसके बाद next question की बात अगर हम करें तो next सवाल है name the largest communication satellite क्या बताना है largest communication satellite का नाम बताना है किसका और इंडिया का जिसमें क्या होगा which will be the first satellite जो पहली satellite होगी जिसको launch किया जाएगा abroad space x falcon 9 rocket के जरिये तो option है कौन सा rocket है वो satellite कौन सा है that is g set 20 g set 11 तीसरा है c ri set 23 और fourth and last one है g set 27 तो इसका जो सही answer है आपने भी सही दिया होगा उमीद करता हूँ और इसका जो सही answer है that is आपका g set 20 और इसके बारे में हम थोड़ा सा आगे explanation को देखेंगे तो देखेंगे the largest satellite किसकी isro g set 20 यह आपको याद रखना है कि यह क्या है will become the first satellite पहली satellite जिसको launch किया जाएगा on the space x falcon 9 rocket के जरिये कब किया जाएगा in august 2024 में यही आपको याद रखना है इसके लावा इसमें याद रखने के लिए आपको examination purpose के लिए कुछ भी नहीं है उसके बाद next question की बात करें तो the first field of hydro thermal winds इनको discover किया गया in the depth of कितनी depth में 3000 मेटर की during a 2022 expedition में सवाल पूछा गया है कि किस ने expedition किया तो option number one है हमारे पार maria as marine दूसरा है locato as julian तीसरा है jammy you lower और last one है none of the above तो इसका जो सही answer है that is आपका option number one that is marine as maria as marine इन्हों ने एक्सपेडिशन लेड किया था 2000-22 में जैसा कि आप इधर इसमें देख सकतें इसके explanation में भी उसके इलावा next question की बात करें तो researchers ने क्या किया researchers कहां कि researchers from India have recommended क्या इन्होंने recommend किया कि replace करना है किसको that is oral glucose that is tolerance test जिसका मैं जैट इन फॉर्म में शॉर्ट फॉर्म में ओ जी टी टी और किसके साथ रिप्लेस करना है किसके लिए to determine if a pregnant woman has developed gestational diabetes तो कौन सा है option number a that is cbc hba1c क्या वो thyroid है क्या वो fasting insulin है तो याद रखिए इसका इसका जो सही answer है that is hba1c इसका सही answer है आप आगे देखिएगा आगे इसका correct explanation मैं भी सारा कुछ दिया हुआ है अगर आपको पढ़ने की जुरूरत है यहीं पर आगर हम बात करें important है आपको जानना जुरूरी है that is ogtt तो जो होता था test यह क्या करता था it measures how well the body can process large amount of sugar यार रखे ogtt जो test हुआ करता था यह क्या करता था major करता था कि आपकी body में how well the body can process large amount of sugar लेकिन अब जो test लाय जा रहा है जिसको recommend किया गया that is hba1c यह क्या है test it is a type of blood test यह blood test की type है that shows जो हमें बताएगा your average blood sugar level तो यह है दूसरा आज का next important mcq उसके बार next question की बात करें तो सवाल पूछा गया है important सवाल है कि 300 families जो है recently उनको क्या किया गया उनको relocate किया गया कहां से of the island of सवाल पूछा गया कौन सी island से उनको relocate किया गया इन पनामिया गुना याला प्राविंस से due to किसकी वजह से उनको relocate किया गया due to sea level rise कौन सी island है क्या वो टाबोगो है टाबोगा क्या वो इसला ग्रांडी है क्या गार्डी सुगडूब है क्या इसला बोना तो याद रखे वो island है आपका option number 3 that is गार्डी सुगडूब यही वो island है जहां से 300 families को relocate किया जा रहा है किसकी वजह से due to sea level rise की वजह से उसके बाद इसका explanation भी देखेगा आप उसके बाद next question की बात करें सवाल पूछा गया है कि name the portal उस portal को उनका नाम बताइए जिसको launch किया है किस union agriculture minister ने और किस मकसद से that aims to provide a comprehensive and immerse storytelling space where जहां पे क्या होगा narratives of Indian agriculture community can be shared and celebrated सवाल पूछा गया है उस portal का नाम बताइए तो क्या option number एक को देखेगा क्या हो क्रिशी कथा platform है क्या सारा शक्ती platform है रिशी उर्जक platform है या रिशी क्रिशी विकास platform है तो यार रखे इसका जो सही answer है वो है आपके पास क्रिशी कथा platform जो एक ऐसा platform है जिसको launch किसने किया याद रखेगा by the union agriculture ministry उसके बाद next question की बात करें उमीद है कि यहां तक आपके भी आप सही जवाब दे रहे होंगे उसके बाद next question की बात करें सवाल पूछा गया name the application पीछे पड़ा हमने name the portal यहां पे पूछा गया उस application का नाम बताईए जिसको launch किया है इंडियन रेलवेज ने और किस मकसद से aimed at educating and empowering rpf personals जिसका मकसद है educate करना और empower करना किन को rpf personals को क्या वो कौन सी application है क्या वो संग्यान है क्या सम्मान है क्या सावीतरी है या से विकी तो याद रखिए इसका जो correct answer रहेगा that is है वो आपका संग्यान संग्यान जो है वो portal application launch की है किसें by Indian railway नहीं यह आप इसका correct answer देख सकते हैं with explanation के साथ next question है आपकी screen के सामने who among the following has been recently appointed as किसको recently appoint किया गया as Indian foreign secretary replace जो replace किसको करेगा विनाय कवाटरा यह आपको याद रखना है विनाय कवाटरा जो है इसको replace किया गया क्या as India's foreign secretary क्या वो विक्रम मिस्री है जगमोहंदास है विनीज सागर है या गोविन सागर तो उमीद है कि आपने भी सही आंसर दिया होगा और इसका जो सही आंसर है दैट इस विक्रम मिस्री विक्रम मिस्री के बारे में थोड़ा सा हम जानेंगे explanation में most important personality है इस सुनिए the union government of India जिसने recently appoint किया किसको विक्रम मिस्री को as India's new foreign secretary replace किसको करेगा विनाय मोहन कवाटरा इसको replace करेगा और कब से करेगा जुलाई 15 दो हजार चूबी यनि के आज है 16 तारीक और पिछले कल इसने office को assume किया होगा विक्रम मिस्री जो है यह है कोन he is an IFS officer from 1989 batch का और previously इसने सर्व किया है as private sectorities of 3 p.m. याद रखो तीन प्राइम मिस्री को इसने सर्व किया कौन कौन डैट इस नरिंदर मोधी दूसरा मनमोहन सिंग और तीसरा एंड इंदर कुमार गुजराल और इसको किसके लिए जाना जाता है he is known for his expertise in China यह आपको याद रखना है most important current affair का यह MCQI उसके बार next question की हम बात करें सवाल क्या पूछा गया कि who among the following release the global live ability index दो हजार चोबिस दोस्तों ऐसे यह जो सवाल होते हैं ठीक है indexes को लेके जो आप sustainable development goal में पढ़ते हैं या जब आप world bank को discuss करेंगे या IMF bank को discuss करेंगे या who को करेंगे जैसे आपका world health organization ILO International Labour Organization तो वो जो indexes जो provide करते हैं release करते हैं यह exam में बहुत बार सवाल पूछे जा चुके हैं यहां पर पूचा गया कि इस index को release कोन करता है क्या EUI है क्या world bank है क्या ndb है या IMF bank है तो या रखिए इसके release करने वाले हैं that is EIU उमीद है कि आपने भी इसका सही answer दिया होगा और EIU को देखे क्या है the economics intelligence unit has recently released इन्होंने क्या क्या global liability index 2024 का उसके बाद next question और इस series का आज के lecture का आखरी question है आप मुझे comment section में जुरूर बताइए कि आपने आपका कितना score हुआ 10 question से 10 में से कितना score हुआ आखरी question क्या है आपका इंडिया ने क्या किया है आपने जानते होंगे सब के अभी recently क्या conduct हुआ that is world cup world cup हुआ T20 2024 का that is कहां कहां पे that is in USA and इसके लावा West Indies में सवाल पूछा गया है इंडिया recently इंडिया ने किसको बीट किया कितने रनों से by 7 run to win the T20 World Cup 2024 का जो final जो conduct किया गया कहां पे बार बैडोस में और बार बैडोस कहां पे है that is आपका West Indies का West Indies सवाल पूछा गया कि किसको बीट किया गया तो यह बहुत आसान सवाल है sports को लेके क्या वो South Africa था क्या Australia था क्या England था या Pakistan तो इसका जो सई आंसर है वो है that is South Africa South Africa को इंडिया ने हराया World Cup का final में 7 रनों से और जीता क्या T20 World Cup का title आपके लिए एक सवाल है यहां पे के बताईए इंडिया ने पहली बार इंडिया ने पहली बार World Cup का title कब जीता World Cup T20 वाला यह title कब जीता पहली बार और किस की Captain इसी के अंडर जीता यह आपके लिए सवाल है जुम्मीद करता हूँ कि आप आप कमेंट सेक्शन में जुरूर इसका जवाब देंगे मिलते हैं अगले एक शानदार सी वीडियो में